तो लेकर चलते हैं जहांपर जैराम रमेश क्या कुछ बोल रहे हैं वो सुना देते हैं बीजेपी के दो हत्यार हैं एक हाथ में E.D. है और दूसरे हाथ में C.B.I. है 36 गड़ हो या राजस्थान हो E.D. और C.B.I. का जो दुरुप्योग हो रहा है राज़ितिक प्रतिशोद के जो हत्यार बन गए है और कॉंग्रेस की छवी को बदनाम करने में लगे हुए है हमारे नेताओं को फजाने में लगे हुए है यही तो राज़ितिक तानाशाही का एक प्रतिट है तो हम यह चुनाव लड़ रहे हैं नकिवल बीजेपी के साथ परन्तु बीजेपी के दो हत्यारों के साथ भी है के खिलाफ भी है एक एडी और दुसरा सीवी आगे हमारी जो कॉंग्रेस सरकार की उपलब दिया है बार बार पधान मंत्री घुजरात मॉडल का जिकर करते हैं पर पिछले पांच साल में राजस्थान मॉडल देखने को मिला है खास तोर से स्वास्त के चेत्र में लुचिरन जीवी पर ही होजना है आज सारे देश के लिए एक नमूना बन गया है यह 25 लाक रुपे तक मुफ्त इलाज कराना कोई हम बात नहीं है पर यह सरकार ने करके दिखाया है शेहरी रोजगार गैरंटी पर योजना की शुरुबाद की है और किसानों के लिए, महिलाओं के लिए, युवाओं के लिए समाज के हर वर के लिए किसानों के लिए जो यूजनाय चलाई गई है इसी के आधार पर कॉंग्रेस फिर से राजस्थान की जनता से जनादेश मांग रही है भारत जोड़ो यात्रा के बाद हमारे संगठन में एक नही एक जुटता दिखाएगी एक नया उमंग एक नया उच्साफ एक नही शक्ती दिखाएगी और उसके बाद करनाटक के चुनाओं के नतीजे निकले और उससे साफ हो गया कि भारत जोड़ो यात्रा हमारे राज़्गीती में एक परिवर्तन काली क्षण था और मुझे पूरा विश्वास है कि वोही भावना भारत जोड़ो यात्रा के बाद जो करनाटक में पाई देगा तीन तारीक को और कॉंग्रेस पार्टी को स्पष्ट भाहूमत फिर से मिलेगा कॉंग्रेस पार्टी ने और खास दोर से राहूल जी ने हमारे राश्ट्रिय शब्द कोश में एक नया शब्द जोड़ा है और वो शब्द है गारंटी करनाटक के चुनाव में हमने छे गारंटी दिये और इस बार राश्टान के चुनाव में हम इसको वादे नहीं कह रहे हैं हम गारंटी कह रहे हैं यानि करके ही रहे हैं महिलाओं के लिए दो प्रमुक गारंटी दिये हैं हमने कि हर एक महिला को खाते में प्रती महिना दस हजार रुपिया बना जाए प्रती वर्षिम हर साल 10,000 रुपया सीधे महिला के खाथे में जाएगा और आप जानते ही हैं गैस सिलिंडर राजस्थान में 500 रुपय का है उसको हम बरकरार रचेंगे अंगे रियाजियों में गुजरात में, उत्तर प्रदेश में मद्ध्य प्रदेश में गैस सिलिंडर का दाम 1100 रुपया से लेकर 1200 रुपया तक है पर राजस्थान में ये गारंटी दी है कि 500 रुपया ही रहेगा ये बड़ेगा नहीं, महिलाओं के लिए ये दो बड़े गारंटी है युवाओं के लिए हमने दो बड़े गारंटी प्रमुक गैरंटी दिये हैं जो सरकारी कालेज में पढ़ते हैं छातर, उनको लैप्टॉप या टैबलेट मुफ्ट दिया जाएगा क्योंकि आजकल डिजिरिल इंडिया का जमाना है और सब लोग चाहते हैं कि वो कम्प्यूटर शिक्षा हसिल करें और जो मैंने पहले ही कहा कि शहरी रोजगार गैरंटी स्कीम राजस्थान आज हमारे देश में एक मात्र राज्ज़ है जहां महत्म गांदी नरेगा के माफिक शहरी गैरंटी योजना की भी शुरुआद यहां हुई है सरकारी करमचारियों के लिए हमने गैरंटी दी है कि पुराना पिंशन स्कीम, ओल्ड पिंशन स्कीम OPS जाना जाता है उसको हम लागू करेंगे हमारी खुब आलोचना हुई प्रधान मंत्री ने हमारी कड़ी आलोचना की जब हमने OPS की बात की और आज वही प्रधान मंत्री को अपना सर जुखाना पड़ा है और आज वित्त मंत्री के अज़र आपको वो प्रेस कॉंफरेंस करते वे नजर आ रहे थे स्वास के शेत्र में भी अच्छा काम किया है युवाओं के भविश्य को देखकर टैबलेट हमने दिया और सबसे बड़ी बात कॉंग्रस ने राजस्थान में की है वो गारंटी की बात कही है गुजरात मॉडल की बात होती है लेकिन इन दिनों में राजस्थान मॉडल की बात हो रही है और इसी की साथ ही रुकते छूटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजर हुए कही मत जाएए देख तो रहे न्यूज रेटीन राजस्थार